ओम नमस्शिवाई दोस्तो आईए जानते है कुम्भर आशी वालों के लिए कैसा रहेगा साल 2022 कुम्भर आशी के लोग कला, संगीत, शिल्प और साहित्य में रुछी रखने वाले होते है भावनाओं और बातों को गुप्त रखने की वजह से मानसिक और शारेरिक रूप से कष्ट उठाते है सोंदर्य के पुजारी होते है और आगे बढ़ने की इच्छा हमेशा रखते है जो भी कार्य करते है उसे पूरे दिल से संपन्न करते है आई ये जानते है साल 2022 कुम्भराशी वालों के लिए करियर के दुष्टिकों से कैसा रहेगा इस वर्ष आप अपने कार्य के प्रती अधिक ध्यान केंद्रित करेंगे और बेहतर प्रदर्शन कर पाने में सफल होंगे वर्ष की शुरुवात में कार्य शेत्र में आपके सह कर्मी आपको पूरा सहयोग देंगे जिससे आप हर कार्य को समय रहते पूरा कर सकेंगे नवकरी या व्यापार में परिवर्तन के लिए अप्रेल और मही का महिना सबसे ज़्यादा उत्तम रहने वाला है साल के उत्तरार्ध में आपको कुछ समस्या हो सकती है अगर आप किसी परियोजनामी निवेश करने की सोच रहे है या फिर किसी प्रकार का सवदा करना चाहते है तो आपको सलाह दी जाती है कि इस कार्य को साल के पहले 6 महिने में करे अन्यथा नुकसान हो सकता है साड़े साती होने की वज़े से कोई भी कारिय शुरू करने से पहले किसी अनुभवी व्यक्ति की सला जरूर ले इससे आपके व्यवसाय में तरक्की होने की संभावना में रुद्धी होगी अब जानते है साल 2022 में कुम्भ राशी वालों के लिए पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा वर्ष के प्रारंभ में थोड़ी परिशानी का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि इस दवरान छाया ग्रह राहू आपकी राशी के चतुर्त भाव में रहेगा इससे आपको कुछ मानसिक परिशानीयों का सामना करना पड़ सकता है और पारिवारिक माहोल कुछ तनाव पुर्ण हो सकता है धेरिय से काम ले और चिदों को नजर अंदाद करे साल की दूसरी तीमाही में आपको यह मौका मिल सकता है कि आप परिवार में मवजुद समस्याओं को दूर कर सके साल की अंतिम तीमाही कुम्भराशी के दातकों के पारिवारिक जीवन के दुरुष्टिकों से बेहतर रहने की संभावना है इस अउधी में आपको आपके परिवार का पुर्ण समर्थन प्राप्त हो सकता है करने से आर्थिक स्थिती में सुधार आएगा वर्ष के मध्य में अर्थात अपरेल से सितंबर के बीच आपको व्यापार में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे और लाप्त की स्थितिया बनेंगी अप्रेल से सितंबर के दवरान आपको विशेच लाब होने के योग बनेंगे इस साल आपकी आई तो अच्छी होगी लेकिन आपके खर्च भी बढ़ सकते है जिस्ते स्थिती सामान्य रह सकती है यही वज़्य है कि इस वर्ष में आप अपनी उम्मित के अनुसार धनसंचय करने में असफल रह सकते है अब जानते है साल 2022 कुम्भर आशी वालों के विद्यार्तियों के लिए कैसा रहेगा परिक्षा की तैयारी में लगे छात्रों को विशेश तवर पर अप्रेल के महीने में सफलता मिलेगी जिससे आपके विश्वास और पराक्रम में रुद्धी होगी अप्रेल तक ब्रुहस पत्ती की दुष्टी पंचम भाव पर होने से मांसिक रूप से सकारात्मक उर्जा आती रहेगी जिससे आप हर विशाई को समझने में सक्षम होंगे इस वर्ष आपको कई ऐसे मौके प्राप्त हो सकते है जहां आपको आपके परिक्ष्रम का उचित्फल प्राप्त हो सकता है प्रतियोगी परिक्ष्याओं की तैयारी कर रहे छात्रों को सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी अब जानते है साल 2022 कुम्भ राशी वालों के लिए स्वास्त की दुष्टिकों से कैसा रहेगा इस वर्ष कुम्भ राशी के दातकों को सेहत से जुड़ी कुछ परिशानी हो सकती है क्योंकि आपके राशी स्वामी, शनी, वर्ष के पुर्वार्ध में आपके बारवे भाव में रहेंगे जिससे आपको स्वास्त से जुड़ी कुछ तकलिप परिशान कर सकती है संभावना है की आपको सरदर्ध, एसिड़ेटी, जोड़ों में दर्ध, सरदी जुखाम, जैसी समस्चाये परिशान करती रहे अप्रेल के पच्चात का समय स्वास्त की दुरुष्टी से अच्छा रहेगा आप इस वर्ष अपने मानसिक स्वास्त को लेकर सजग रहे इसके अलावा कुछ नई व अच्छे आदते, जैसे की अच्छा खानपान, व व्यायाम और योग को अपनी बिनचारिया में शामिल करना भी इस वर्ष आपके मानसिक स्वास्त के लिए बहतर साबित हो सकता है अब जानते है, साल 2022 कुम्भ राशी वालों के लिए प्रेम संबंद के दुरुष्टी कोन से कैसा रहेगा साल 2022 की शुरुवात में आपका प्रेम संबंद का कारग्रह बुद शनी के साथ आपकी राशी से बारवे घर में विचरन कर रहा है इसका मतलब यह है कि यह वर्ष आपके प्रेम संबंद के लिए काफी अच्छा साबित होगा इस वर्ष आपको लंबे समय के बाद अपने साथी का मन जितने का मौका मिलेगा इसलिए आपको इस मौके को बिलकुल भी नहीं गवाना चाहिए इस वर्ष आप अपने प्रेम जीवन को अच्छी तरह से जियेंगे अगर जाती धर्म या परिवार आपके प्रेम के मार्ग में बाधा बन रहा हो तो इस वर्ष यह अवश्य दूर होगा अगर आपकी अपने पार्टनर से बातचित बंध हो तो आप किसी मित्र की सहायता से अपने पार्टनर की नारादगी दूर कर सकते है आपका अपने रिष्टे को बचाने के लिए इतना प्रयास करना आपके साथी को भी प्रसन न कर सकता है अब जानते हैं साल 2022 में कुम्भ राशी वालों के लिए कुछ उपायों के बारे में आपकी राशी शनी की साड़े साथी से प्रभावित है इसलिए शनीवार के दिन सरसो के पेल का दीपप, शनी मंदीर या पीपल के पेड़ पर नीमित रूप से जलाते रहे शनीवार के दिन शिटियों को मिठा आटा डालने से भी आपकी समस्याए दूर होंगी शनीवार और मंगलवार को सुन्दर कांड हनुमान चलिशा का पाठ जड़ी सम्भव हो तो अवश्य करे भोजन में उड़त की डाल, चना डाल और काली मिर्च का उपियोग करे आप सभी को नए साल की शुपकामनाए धन्यवाद